Hello everyone, welcome to Swaroop classes YouTube channel. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ionic equilibrium. Chemical last lectures में कंप्लीट हो चुका है, तो आयनिक के साथ आज स्टार्ट करेंगे। ये एक इंपॉर्टेंट पोर्शन है, या कहूँ रिलेटिवली टफ पोर्शन माना जाता है equilibrium का, बट मैं कहूँगी लेंदी है, बट अगर आप नॉर्मल चीज़ों को अच्छे से देखते चलें तो ज़्यादा टफ नहीं लगेगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट आयनिक equilibrium, जैसा कि टॉपिक हमसे कह रहा है कि ये equilibrium है जो इन्वॉल्व करेगा आयंस को, तो कुछ मैं बताती हूँ उसके बारे में। जैसा हम equilibrium देख चुके हैं कुछ पहले भी, तो अगर हमने मान लीजिए एक यहाँ पे कंपाउंड लिखा हुआ है acetic acid C H three C O O H, ये कंपाउंड ब्रेक करके बना सकता है अगर हम इसे वाटर में ब्रेक करवाएं। तो चलिए एक्वस लिख देते हैं यहाँ पे, या आप चाहें तो एच टू लिख सकते हैं। तो हमने इसे वाटर में डाला हुआ है, ये फॉर्म करके हमें देगा C H three C O O minus, और एडिशनल जो एक फॉर्म होने वाला है वो है H plus, या क्योंकि हमने वाटर लिख दिया है तो एच थ्री ओ प्लस आप लिख सकते हैं। जब ये फॉर्म हो जाएगा, क्योंकि ये कंप्लीटली ब्रेक होने वाला नहीं है, जब ये फॉर्म हो जाएगा तो फिर रिवर्स रिएक्शन चलेगी, और जिसके बाद इसमें equilibrium मेंटेन हो जाएगी। और equilibrium जैसा हमने कहा था ये उस समय पे कहा जाएगा जब रेट ऑफ फॉरवर्ड बराबर हो जाएगा रेट ऑफ बैकवर्ड के। तो पर्टिकुलर जो एग्जाम्पल मैंने लिखा हुआ है वो है आयनिक equilibrium का, या मैं कहूँ ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें हम कह सकते हैं equilibrium इन्वॉल्व आयंस। तो ये equilibrium है जिसमें आयंस इन्वॉल्व है और इसको हम बोलते हैं आयनिक equilibrium. तो ये आयनिक equilibrium है जिसमें आयंस इन्वॉल्व होंगे, बट इसको थोड़ा सा प्रिसाइसली कहने के लिए हमें ये जानना होगा कि ये equilibrium किन के बीच में हो सकता है या कौन से ऐसे हैं जो ऐसा equilibrium स्टैब्लिश कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट, आयंस में जो ब्रेक हो सकते हैं जनरली उन्हें हम कहते हैं electrolytes. तो electrolytes वो होते हैं जो सोल्यूशन स्टेट में हो सकता है, एक्वस हो या कोई सॉल्वेंट हो, उसमें ये ब्रेक हो जाते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूएंट आयंस में। देन इलेक्ट्रोलाइट को हम फर्दर दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट, इलेक्ट्रोलाइट हो सकते हैं स्ट्रॉन्ग या इलेक्ट्रोलाइट हो सकते हैं वीक। अब स्ट्रॉन्ग और वीक से क्या मतलब है हमें ये समझना होगा, क्योंकि यहीं से शुरुआत होगी आयनिक equilibrium की। तो ये बात हम लोग चलिए समझते हैं। तो फर्स्ट, electrolytes वो हैं जो आयंस में ब्रेक हो जाते हैं, तो जो ब्रेक होके आयन फॉर्म कर देते हैं form ions after dissociation, या हम कहें इन सॉल्यूशन स्टेट, ऐसो को इलेक्ट्रोलाइट कहा गया है। अब इलेक्ट्रोलाइट स्ट्रॉन्ग या वीक दोनों ही हो सकते हैं। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का मतलब क्या है? अगर मैं सिर्फ एक डेफिनेशन टर्म में कहूँ तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट वो होते हैं जिनके लिए हम कहेंगे विच डिसोसिएट कंप्लीटली। तो जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाए या जो इलेक्ट्रोलाइट पूरी तरीके से ब्रेक हो जाए अपने सोल्यूशन स्टेट में, वहीं पे वीक कहते हैं उनके लिए विच डिसोसिएट पार्शियली। तो जो पूरा डिसोसिएट ना करें, पार्शियली डिसोसिएट करें, उनको कहा जाएगा वीक इलेक्ट्रोलाइट। तो एक स्ट्रांग हो गया, एक वीक हो गया। बट इनको एग्जाम्पल से समझते हैं जो एक बेटर आउटलुक मिले कि ये क्या है। तो फर्स्ट अगर मैं एग्जाम्पल दूं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के एग्जाम्पल में हम ले सकते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड्स, स्ट्रॉन्ग एसिड्स, दूसरा स्ट्रॉन्ग बेस या स्ट्रॉन्ग सॉल्ट। तो ACID, BASE या सॉल्ट हो सकते हैं। ACID के एग्जाम्पल में अगर आप चाहें तो मैं आपसे कह सकती हूँ HCl, HNO3, H2SO4, strong base में हो जाएगा। NaOH, KOH, या हम लिख सकते हैं कोई भी और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। सॉल्ट के लिए देखते हैं। सॉल्ट अगर हम लोग यहाँ पे ले लें तो सॉल्ट में हो सकता है NaCl या हम ले सकते हैं KCl। ये वो सॉल्ट हैं जो स्ट्रॉन्ग हैं। अब ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, इनसे क्या मतलब है, तो चलिए इनको ब्रेक करके एग्जाम्पल देके बताते हैं। तो फर्स्ट अगर मैं इनके लिए कहूँ तो एग्जाम्पल में मैंने HCl ले लिया है। HCl ब्रेक करेगा और बना देगा H प्लस और Cl माइनस। ये एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। लेट कर लेते हैं कि हमने HCl के 10 मोल लिए थे। शुरुआत में ये ब्रेक नहीं हुआ होगा तो H प्लस भी ज़ीरो होंगे और Cl माइनस भी ज़ीरो होंगे। जब ये ब्रेक हो जाएगा तो ब्रेक क्योंकि ये कंप्लीटली होने वाला है तो 10 के 10 कंप्लीटली ब्रेक हो जाएंगे और उसके बाद 10 H प्लस आयन मिलेंगे और 10 Cl माइनस मिलेंगे। और ये कंप्लीटली ब्रेक हो चुका है जिसके चलते हमें दोनों 10 10 मिल गए हैं। ये आयंस है और ये कंप्लीटली ब्रेक हो गया है मॉलिक्यूल। ऐसे इलेक्ट्रोलाइट जो इस तरह से पूरी तरह ब्रेक हो जाएंगे उनको हम बोलते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। वहीं पे दूसरे पे चलते हैं। कुछ इलेक्ट्रोलाइट लिए गए हैं वीक, तो उसमें देखते हैं। सेकंड, वीक electrolytes. वीक इलेक्ट्रोलाइट में weak acid, weak base, weak salts हो सकते हैं। जैसे कि हम लोग लिख सकते हैं एक वीक ACID के लिए वीक ACID. वीक ACID में हमने जैसा ऊपर लिखा हुआ है एसिटिक ACID हो सकता है। वीक ACID में हम लोग कोई भी ऑर्गेनिक ACID ले सकते हैं, उन्हें वीक ही कंसीडर करा जाता है। तो वीक ACID को हम ले सकते हैं, मान लीजिए इसी के साथ में C six H five C O H, ये कुछ वीक ACID में हो गए। हम वीक BASE ले लेते हैं। वीक BASE में हम ले सकते हैं मान लीजिए N H four O H, weak base में आ जाएगा। और एक अगर वीक सॉल्ट का हम एग्जाम्पल देना चाहें तो वीक सॉल्ट में हमें मिल जाएगा C H three C O O N H four, ये वीक सॉल्ट होगा। तो स्ट्रॉन्ग और वीक क्या है? Equilibrium इन्वॉल्व करेगा अगर आयन तो हम उसे कहेंगे आयनिक equilibrium. और आयनिक equilibrium में मोस्टली हमें electrolytes की ज़रूरत होती है क्योंकि आयंस में ब्रेक हो रहा है तो इलेक्ट्रोलाइट होगा। अब इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं? इलेक्ट्रोलाइट जो सोल्यूशन स्टेट में, एक्वस स्टेट में ब्रेक होकर आयंस बना देते हैं। ये दो टाइप के होते हैं, एक है स्ट्रॉन्ग और एक है वीक। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट वो होते हैं जो डिसोसिएटेड कंप्लीटली हो गए हैं। अब डिसोसिएशन कंप्लीट हो गया है, डिसोसिएट कंप्लीट हो गए मतलब पूरी तरीके से ब्रेक हो गए हैं। जैसा हमने इस एग्जाम्पल में देखा कि यहाँ H प्लस आयन और Cl पूरे पूरे बन गए हैं और HCl बचा ही नहीं है। फिर वीक वो होते हैं जो पार्शियली डिसोसिएट होते हैं। तो अगर मैं वीक के लिए भी एक एग्जाम्पल यहाँ पे लिख दूं, जैसा हमने वैसे एसिटिक ACID लिखा हुआ है, तो C H three C O O H aqueous मान लिया जाए, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ C H three C O minus. आप चाहें तो हाइड्रोनियम पूरा लिख लें, मैं भी H प्लस लिख दे रही हूँ। ये दस है, ये ज़ीरो है, ये ज़ीरो है, तो दस में से पूरे खर्च नहीं होने वाले हैं। दस में से मान लीजिए हम लोग लेट कर लेते हैं कि सिक्स आपके बचे हुए हैं, तो कितने खर्च होंगे? फोर। जब फोर यहाँ से फिनिश हुआ है, जिसको मैं ऐसे लिख देती हूँ इन केस आपको कोई दिक्कत लगे, तो फोर ये बनेगा, फोर ये बनेगा। ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे जो ये बन रहे हैं वो बनने वाले आयंस वहाँ से पता चलेंगे कि कितने खर्च हुए हैं। जितना खर्च हुआ है उससे पता चलेगा कि कितना बन रहा है, तो ये पता चल जाएगा। तो अभी हम देख सकते हैं कि एसिटिक ACID भी बचा हुआ है और उसके आयंस भी बचे हुए हैं। तो यहाँ पे ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है क्योंकि ये पूरी तरह टूटा नहीं, और क्योंकि इसमें रिएक्टेंट भी है प्रोडक्ट भी है, तो ये equilibrium स्टैब्लिश कर सकता है। जैसा हमें पता है कि equilibrium पे रिएक्टेंट भी होता है प्रोडक्ट भी होता है, तो फिर ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में तो रिएक्टेंट पूरा खर्च हो चुका है और ये पूरा खर्च हो गया है, तो ऐसा तो फिर हो ही नहीं सकता कि इसमें equilibrium स्टैब्लिश हो जाए। तो जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं equilibrium बस उनमें ही स्टैब्लिश होता है। तो ये बात हम लोग यहाँ पे मार्क करते हैं।
तो अगर हम वीक electrolytes को देखें तो वीक electrolytes के लिए हम एक कंक्लूजन लिख सकते हैं जो हमारे लिए नोट भी होगा, NOTE नोट। ये हमारे लिए कंक्लूजन है इस बात का कि जो आयनिक equilibrium है, या मैं कहूँ equilibrium है, आयनिक है क्योंकि हम आयंस की बात कर रहे हैं, ionic equilibrium is established, तो ये जो स्टैब्लिश होती है, establish only in weak electrolytes. तो जो वीक electrolytes हैं जिसमें दोनों ही होंगे, ACID भी होगा मतलब रिएक्टेंट भी होगा और प्रोडक्ट भी होगा, उनमें आयनिक equilibrium स्टैब्लिश हो सकती है, अदरवाइज आयनिक स्टैब्लिश नहीं होगी, equilibrium स्टैब्लिश नहीं होगी क्योंकि रिएक्टेंट बचा नहीं होगा। तो यह है स्टार्ट कि आयनिक equilibrium हमेशा स्टैब्लिश होता है वीक इलेक्ट्रोलाइट में। तो अब वीक इलेक्ट्रोलाइट हमने जैसा कहा, यहाँ पे मैंने ACID कहे हैं, मैंने BASE कहे हैं, मैंने सॉल्ट कहे हैं। तो यहाँ पे हमें equilibrium में बताया जाता है कुछ ACID और BASE के बारे में, हमें थ्योरी बताई जाती है जो ACID और BASE को इंक्लूड कर रही है, जिससे हम आगे आने वाले चैप्टर में उनके साथ कंफ्यूज ना हो, हमें पता हो ACID क्या होते हैं और हमें पता हो BASE क्या होते हैं। तो चलिए चलते हैं ACID और BASE की थ्योरी पे। यहाँ पे तीन थ्योरी हैं जो ACID और BASE के बारे में दी गई हैं। तो फर्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं ACID-BASE theory, जिसमें से टेंथ में भी, क्योंकि इलेवेंथ का चैप्टर है, टेंथ में भी इसके बारे में बताया जाता है कि ACID-BASE की थ्योरी क्या है, जो हम छोटे क्लास से पढ़ते हुए आ रहे होते हैं। बाकी यहाँ पे कुछ न्यू थ्योरी भी इंट्रोड्यूस करी जाएँगी। तो ACID-BASE theory में हम तीन पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट थ्योरी को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट थ्योरी है ARRHENIUS। तो यहाँ पे जो हमारी ARRHENIUS theory है, ARRHENIUS theory, बाकी ACID-BASE theory कह सकते हैं आप। दूसरी है BRONSTED-LOWRY, BRONSTED-LOWRY। और थर्ड थ्योरी जो हम पढ़ेंगे वो है Lewis acid base, Lewis acid base theory. तो ये सभी ACID-BASE theory हैं बाकी। तो ये तीन थ्योरी हैं जिनके बेसिस से बताया गया है कि ACID क्या होंगे और BASE क्या होंगे। तो फर्स्ट चलते हैं ARRHENIUS theory के साथ। तो ARRHENIUS theory, ये थ्योरी एक ऑब्वियस कंक्लूजन देते हैं। ऑब्वियस है मैं कहूँ तो जो ऑलरेडी हमें पता है अच्छे से। तो ARRHENIUS theory में कहा गया है ACID वो होते हैं which can donate H plus ion in aqueous solution.
तो ऐसे जो एक्वस सोल्यूशन में H प्लस आयन डोनेट कर दें उनको हम बोलते हैं ACID. एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग ले लेते हैं ज़रा। तो एग्जाम्पल अगर हम लें तो वो हो जाएगा HCl, आप देख सकते हैं ये पानी में डालने पे H प्लस आयन देगा। HNO3 ये H प्लस आयन दे देगा। H2SO4 ये भी H प्लस आयन दे देगा। तो ACID वो है जो H प्लस आयन डोनेट कर सकें एक्वस सोल्यूशन में। ध्यान रखिएगा, ARRHENIUS की थ्योरी की एक लिमिटेशन रही है। लिमिटेशन ये है कि हम लोग बाद में सिर्फ एक्वस स्टेट बोल रहे हैं। <clears throat> एक्वस स्टेट कहना मतलब सिर्फ हम वाटर पे रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं कि सॉल्वेंट वाटर है तो ये थ्योरी चलेगी, अदरवाइज ये थ्योरी वर्क करने वाली नहीं है। तो यहाँ पे BASE को डिफाइन करा गया है। BASE वो है विच कैन डोनेट, जो दे सकते हैं OH माइनस आयन। लेकिन अगेन ये थ्योरी रिस्ट्रिक्टेड है एक्वस सोल्यूशन पे। तो अगर एक्वस सॉल्यूशंस आपको ना पता हो तो मैं बता दूं, ये ऐसे सॉल्यूशंस होते हैं जिनका सॉल्वेंट वाटर होता है। तो अगर वाटर एज अ सॉल्वेंट है तो हम इसे कहेंगे कि ये आपका ARRHENIUS theory पे अप्लाई होगा। अगर वाटर सॉल्वेंट नहीं है तो ARRHENIUS theory अप्लाई ही नहीं होगी, हम कुछ कह ही नहीं सकते हैं उसके बारे में। So according to this theory acid are those which can donate H plus ion, base वो है जो डोनेट कर सकते हैं OH माइनस आयन। अगर हम इसके एग्जाम्पल लें तो एग्जाम्पल में हम लोग लिख सकते हैं NaOH, ये OH को डोनेट कर देगा, या हम कहें KOH, ये भी OH को डोनेट कर देगा। तो ये हो जाएंगे हमारे ACID और BASE। नेक्स्ट थ्योरी पे चलते हैं। सो, अगर हम नेक्स्ट थ्योरी देखें तो नेक्स्ट थ्योरी जो हमारे पास है उसका नाम है ब्रॉन्स्टेड, BRONSTED-LOWRY theory. तो BRONSTED-LOWRY theory का क्या कहना है? तो BRONSTED-LOWRY theory के अकॉर्डिंग ACID उन्हें कहा गया है, ACID, ACID उन्हें कहा गया है which can donate H plus ion। यहां तक बात आप देख सकते हैं बिल्कुल ARRHENIUS जैसा है, कुछ भी डिफरेंट हुआ ही नहीं, लेकिन डिफरेंस है which can donate H plus ion in solution state और गैशियस स्टेट। मतलब वो सोल्यूशन स्टेट में डोनेट कर दें या गैशियस में कर दें, हम दोनों के साथ ओके हैं, जस्ट वो H प्लस आयन डोनेट करने चाहिए, हम उन्हें ACID कहेंगे। तो यहाँ पे सोल्यूशन स्टेट कहा गया है और gaseous, gaseous definitely gas form है। सॉल्यूशन में सॉल्वेंट कुछ स्पेसिफाई नहीं करा गया है, वो ACID भी हो सकता है, वो BASE भी हो सकता है, आ, मतलब सॉल्वेंट जो है वो वाटर भी हो सकता है और कोई और भी हो सकता है, जो भी आप पोलर ले लेंगे, चाहे आप कोई अल्कोहल ले लें, चाहे आप कोई दूसरा ले लें जिसमें डिजोल्व हो सके। तो अगर सॉल्वेंट कोई भी है, बस वो H प्लस आयन अगर रिलीज कर रहा है तो उसे हम ACID कहेंगे। तो यहाँ सॉल्वेंट को रिस्ट्रिक्ट करा नहीं गया है। नेक्स्ट पे चलते हैं, जो होंगे BASE।
BASE को अब डिफरेंट कहा गया है, BASE कुछ डिफरेंट वे में डिफाइन है। तो BASE वो है विच कैन, तो हम डोनेट से हटके चल रहे हैं एक्सेप्ट पे, which can accept H plus ion again in solution state और गैशियस स्टेट। तो दोनों में से किसी भी एक स्टेट में अगर वो ऐसा कर पा रहे हैं तो उन्हें हम बोल देंगे BASE। एग्जाम्पल के तौर पे ACID के लिए सेम ले सकते हैं, HCl है, HNO3 है। और BASE के लिए अगर मैं कहूँ तो वो जो H plus ion accept कर ले, ऐसे के लिए मुझे कुछ लिख के बताना पड़ेगा। बाकी अगर मैं कहूँ तो NH3 हो जाएगा एग्जाम्पल में। दूसरा एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ तो वाटर हो जाएगा, बट आप लोग को ये जस्टिफाई करके बताना होगा। तो चलिए लिखते हैं। NH3 आपने देखा होगा H प्लस आयन एक्सेप्ट कर सकता है, और आपने ये आयन डेफिनेटली देखा होगा, इसे हम अमोनियम आयन कहते हैं। और काफ़ी नाइन्थ क्लास में हमने काफ़ी आयन्स पढ़े होते हैं, हमें आयन्स इंट्रोड्यूस कराया जाता है क्योंकि नाइन्थ क्लास में, तो वहाँ पे हमने कई सारे आयन पढ़े हैं, देन टेंथ एंड इलेवेंथ हमें ये आयन मिलता जाएगा। वाटर, वाटर अभी हमने हाइड्रोनियम आयन बनाया था, H two O plus H अगर इसमें ज्वाइन हो जाएगा तो ये बन जाएगा H three O plus ion. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अमोनिया ने जो NH3 है इसने H प्लस आयन एक्सेप्ट करा है, वाटर ने H प्लस आयन एक्सेप्ट करा है, ऐसे लोग कहलाएंगे BASE। तो ये माने गए हैं BASE क्योंकि इन्होंने एक्सेप्ट करा है H प्लस आयन को। मैं हाईलाइट कर दे रही हूँ, इसमें डोनेट है, इसमें है डोनेट H प्लस आयन, इसमें है डोनेट OH माइनस आयन। तो जिसमें भी आपको एक्सेप्ट, यहाँ पे BRONSTED-LOWRY में क्या डिफरेंस है, पहला ACID में H प्लस आयन ही डोनेट करा गया है, सिमिलैरिटी। सेकंड, ये सोल्यूशन स्टेट की बात कर रहे हैं और ARRHENIUS ने सिर्फ एक्वस की बात करी थी। BASE पे आते हैं, ARRHENIUS ने कहा था BASE वो होंगे जो OH माइनस देते हैं, कॉन्सेप्ट ही अलग है। अगर हम ARRHENIUS की माने तो अमोनिया BASE ही नहीं है, और अगर हम ब्रॉन्स्टेड की माने तो NaOH BASE ही नहीं है। दोनों में से कोई बात ट्रू नहीं है, मतलब मैं ऐसा नहीं कह सकती कि ये BASE नहीं है, जिसके चलते आप ये नहीं कह सकते कि आप एक थ्योरी दे दीजिए जो थोड़ा ज़्यादा एक्यूरेट हो। हम कहते हैं सभी थ्योरी ओके हैं क्योंकि इनकी क्लास अलग है, किसी में फर्स्ट कंपाउंड को अगर ACID माना गया है तो किसी में सेकंड को। तो हम किसी थ्योरी को परफेक्ट नहीं कह सकते और किसी को पूरी तरह से निग्लेक्ट भी नहीं कर सकते। हमें जैसी रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग हम थ्योरी का यूज़ करते हैं। थर्ड, थर्ड थ्योरी है LEWIS ACID BASE। तो LEWIS ACID BASE theory, तो LEWIS ACID BASE theory में क्या कहा गया है चलिए देखते हैं। तो LEWIS theory के according, according to LEWIS theory, मैं शॉर्ट में ही लिखूंगी यहाँ पे, ACID वो होते हैं which can accept लोन पेयर, अब लोन पेयर हम लोग इसलिए कह देते हैं कि ये फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे, बाकी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स आप कह सकते हैं, ये आप कह सकते हैं विच कैन एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन्स। तो जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकते हैं उनको ACID कहा गया है। ये कॉन्सेप्ट अलग है थोड़ा, यहाँ डिफरेंस है, यहाँ हमें एग्जाम्पल से समझना पड़ेगा। तो चलिए पहले बता देते हैं, फिर एग्जाम्पल से समझेंगे। एक मैं कहूँ तो बी सी एल थ्री, हम कहें तो A L C L three, हम लें तो F E B R three, multiple हैं। BASE के लिए मैं और डिफाइन कर देती हूँ, देन इनका एग्जाम्पल हम लोग लिख के जस्टिफाई करते हैं। BASE उन्हें कहा गया है विच कैन, हमने एक्सेप्ट कहा है तो अभी होगा donate, which can donate H plus ion. तो which can donate H plus नहीं, which can donate lone pair. तो जो लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स, उन्हें कहा जाएगा BASE. तो base are those which can donate, acid are those which can accept. तो यहाँ लोन पेयर के बेसिस पे कहा गया है। अब आप देख सकते हैं लोन पेयर तो वही देगा जिसके पास खुद होंगे। अमोनिया में लोन पेयर होते हैं, वाटर में दो लोन पेयर होते हैं, तो जितने के पास भी लोन पेयर है वो सभी के सभी डोनेट कर सकते हैं। तो जो डोनेट करने को तैयार हो, जो देने को तैयार हो, उसको हम लुईस की थ्योरी पे कह सकते हैं, फिर चाहे वो किसी भी सोर्स से हो। तो इस एग्जाम्पल को थोड़ा सा समझाते हैं क्योंकि यहाँ पे हमें लिख के थोड़ा एक्सप्लेनेशन देना होगा। तो कहना कुछ इस तरह होगा, जैसे देखिए पहला, यहाँ पे अगर हम देखें बी सी एल थ्री, मैं दोनों को एक साथ बता रही हूँ, ACID BASE. B C L three में अगर हम इसका स्ट्रक्चर से देख लें, बोरॉन के चारों ओर तीन बॉन्ड हैं और तीन बॉन्ड का मतलब है छह इलेक्ट्रॉन। हमने एक रूल पढ़ा था नाइन्थ में भी और इलेवेंथ के केमिकल बॉन्डिंग में भी पढ़ते हैं, जो equilibrium से पहले ही आता है। उसमें कहा जाता है कि वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, यहाँ छह ही हैं। इसका मतलब इसका है इनकम्प्लीट ऑक्टेट। ये इनकम्प्लीट ऑक्टेट है जो लेके आए हैं। अब इनके पास ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, ऑक्टेट मतलब आठ इलेक्ट्रॉन होना, वैलेंस शेल में ऐसा होना चाहिए। अब आठ इलेक्ट्रॉन नहीं है तो कमी है, और कमी है तो एक्सेप्ट कर सकता है, जिसके चलते B C L three N H three के साथ बॉन्ड बनाने के लिए रेडी है, जहां पे एन एच थ्री डोनेट करता है और B C L three accept करता है। तो हम इसे कुछ ऐसा लिख देते हैं, बी सी एल थ्री और डोनेट कराए एन एच थ्री ने। इस तरह के बॉन्ड को कोऑर्डिनेट कहा गया है, जिसमें कोई एक स्पीशीज डोनेट कर रही हो, सिर्फ एक चीज दे ही रही हो और दूसरा सिर्फ ले रहा हो, तो ऐसे को हम लोग ने कोऑर्डिनेट बॉन्ड कहा हुआ है। तो ये आपके पास मिलेगा। बाकी ज़रूरी नहीं है थोड़ा इतना बड़ा सा कोई एग्जाम्पल हो, मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल भी दे सकती हूँ। सिंपल से एग्जाम्पल में इवन जो हम ऑलरेडी दे चुके हैं मैं उसी को भी ले सकती हूँ। Ammonia with H plus ion.
आप अगर देखें तो यहाँ लोन पेयर डोनेट करे गए हैं, जब तक दिए नहीं जाएंगे इसके पास एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं होता, ये जीरो लेके बैठा है। H पे एक होता है पर प्लस बनने पे जीरो हो जाता है। तो NH3H प्लस के साथ मिलके बनाता है NH4 प्लस। यहाँ पे इसने वर्क करा है लुईस बेस की तरह, तो H प्लस आयन ने वर्क करा है लुईस एसिड की तरह, क्योंकि इसने एक्सेप्ट करा है तो इसने डोनेट करा है। अगर मैं यहाँ पे लिखूं तो इसने वर्क करा है लुईस एसिड की तरह, ये एक्सेप्ट कर रहा है, इसने वर्क करा है लुईस बेस की तरह क्योंकि ये डोनेट कर रहा है। सो ये है हमारी ACID-BASE THEORY। ARRHENIUS ये कहते हैं H प्लस और OH माइनस के बेस पे, ब्रॉन्स्टेड ये कहते हैं H प्लस आयन के बेसिस पे। तो लुईस ने कहा है इलेक्ट्रॉन्स के लेने और देने के चलते, तो कौन ले सकता है कौन दे सकता है, उसके लिए बताया गया है कि ये ARRHENIUS के एसिड और ब्रॉन्स्टेड और लुईस के ACID-BASE THEORY में है। रेस्ट एक BRONSTED-LOWRY THEORY में हमें कॉन्जुगेट ACID-BASE के बारे में और बताया जाता है। तो कॉन्जुगेट ACID-BASE क्या है इनको हम लोग देखेंगे अपने नेक्स्ट में लेक्चर में, जिसमें हम एक्सप्लेन करेंगे कि कॉन्जुगेट ACID-BASE क्या, क्या है, और मूव करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीक electrolytes के साथ और देखेंगे वहां पे आयनिक equilibrium कैसे वर्क करता है। So thank you for today and thank you for watching.